अपनी एकिगी को ढूंद कर और उस पर काम करके आप एक अपूर्नी अस्तर प्राप्त कर सकते हैं। तकनीक भी आपकी जगह नहीं ले सकती। दोस्तो जापान में ओकिनावा नाम का एक आइलेंड है जहांके लोग 100 साल से भी ज़्यादा जीते हैं। वहीं 80 से 90 साल के लोग भी रोज खुशी-खुशी उठते हैं और अपना काम करते हैं। और मरते दम तक रिटायर मत होना। यानि दुनिया में सबसे लंबी, बेहतरीन और खुशाल जिन्दी जीने वाले लोग जापान के ओकिनावा में रहते हैं। क्योंकि वे अपना जीवन एक सूत्र के सहारे जीते हैं, जिसे एकिगाई कहते हैं यानि जीने की वज़ाए। जापानी लोगों का मानना है कि आप इस दुनिया में किसी खास मकसद से आये हैं। और वह उदेश्य है आपकी एकिगाई। अगर आप अपनी एकिगाई के अलावा कुछ और करते हैं, तो वह आपके लिए मज़ेदार नहीं होगा। आप हमेशा तनाव में रहेंगे और आपका मन हमेशा उस उदेश्य की तलाश में रहेगा। लेकिन अच्छी बात यह है कि दुनिया में कहीं भी रहने वाला व्यक्ति इस जापानी फॉर्मूले का इस्तिमाल कर अपनी एकिगाई यानि अपने जीवन का मकसद तलाश सकता है। जब भी आप अपना कॉलेज खत्म करने के बाद काम पर जाते हैं तो आपको जीवन में क्या करना है इस बारे में एक बड़ा फैसला लेना होता है। यह निनय बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि आप अपने जीवन का सबसे अधिक समय काम करने में लगाते हैं। इसलिए कोई आपसे ऐसा काम करने को कहेगा जिसमें आपको खुशी मिलती हो। कोई कहेगा वह काम करो जिसमें तुम अच्छे हो। कोई कहेगा कि वह काम करो जो तुमें अमीर बनाता है। या फिर कोई कहेगा कि वह काम करो जिसकी दुनिया को जरूरत है। अब समस्या यह है कि हर कोई हमें इन चारों में से एक ही विकल्प चुनने को कहता है, जो की गलत सला है. इक ही की इन चार भागों का सन्योर्जन है, और अगर इन में से कोई भी हिसा छूट जाए, तो आपके जीवन में कौन-कौन सी परिशानिया आ सकती हैं. इसे हम एक डाग्राम की मदद से समझेगे, पहला चक्रवा है जिसे आप प्रिम करते हैं, इसमें वे सभी चीज़ें शामिल हैं जिनने आप करना पसंद करते हैं, दूसरा चक्रवा है जिसमें आप अच्छे हैं, इसमें वे सब कुछ है जो आप अच्छे से कर सकते हैं, तीस और दूसरे सरकल के मेल से आपको आपका पैशन मिल जाएगा यानि जो भी आपको करना पसंद है और आप उसमें अच्छे हैं वही आपका पैशन होगा उधारन के लिए आप नहीं चीजें सीखना और प्रोग्रामिंग करना पसंद करते हैं और आप उस काम में माहिर हैं इसल आपने कुछ नया सीखा और एक एप बनाया जिससे आपको थोड़े पैसे मिले। तो अब वह काम आपका पेशा बन गया है। तीसरे और चोथे वृत के योग से आपको अपना वेबसाइप राप्त होगा। यानि जिस चीश के लिए आपको भुकतान मिले और दुनिया को जिस चीश की जरूरत हो वही आपका पेशा बन जाएगा। यानि आपने जो कुछ भी बनाया है वो दुनिया की जरूरतों के लिए सबसे उप्युक्थ है, वही आपका पेशा बन जाएगा. और अंत में आपको अपना मिशन मिल जाएगा. यानि दुनिया को जिस चीज की जरूरत है और वही आपका पसंदीदा काम है, वही आपका मिशन बन जाएगा. उधारन के लिए आप उस एप पर काम करना पसंद करते हैं जिसकी दुनिया को जरूरत है. तो आपका जुनून और दुनिया की जरूरत आपका मिशन बन गया समस्या तब आती है जब लोग कहते हैं कि अपने पैशन को ढूंढो लेकिन सिर्फ जुनून ढूंढना काफी नहीं है क्योंकि ये सिर्फ एक गाने का हिस्सा है आपको ऐसा काम खोजना चाहिए जो अन्यतीन घटकों को संतुष्ट करता हो उधारन के लिए मान लिजिए कि आप ब्लोग लिखना पसंद करते हैं आपने अपने ब्लोगिंग कोशल को सुधारने के लिए कड़ी मेहनत की और अब आप इसमें अच्छे हैं और दुनिया को आपके ब्लोग से कुछ नया सीखने को मिलता है यानि दुनिया को आपके काम की जरूरत है और वह आपको आपके काम के बदले में भुक्तान करती है अर्थाद ब्लोगिंग चारों घटकों को संतुष्ट करता है यानि blogging आपका एकलोता गाना है आपका उदेश कुछ ऐसा खोजना होना चाहिए जो जुनूम, पेशे, व्यवसाय और मिशन के सभी चार घटकों को संतुष्ट करे और इन चार components में से आपको अपना एक ही गाना मिलेगा यानि आपको वह काम मिलेगा जो आपको पसंद है, जिसमें आप अच्छे हैं, जिससे आपको पैसा मिलता है और दुनिया को उस काम की जरूरत है और जब ये चारों चीजें संतुष्ट होंगी तो आप एक लंबा और तनावमुक्ट सफल जीवन जी सकेंगे उधारन के लिए सचिन को क्रिकित खेलना पसंद है, उन्होंने अभ्यास किया और इसमें अच्छे हो गए क्रिकित खेलने से उन्हें पैसे मिलते हैं और लोग उनकी बल्लेबाजी को काफी पसंद करते हैं यानि दुनिया को उसकी जरूरत है सचिन के लिए प्रिकित चारों घटकों को संतुष्ट करता है यानि प्रिकित सचिन का एकलोता गाना है आप जितने भी लोप्रिय व्यक्तित्वों को जानते हैं उन्होंने अपना एक और एकलोता गाना ढून लिया है और यही कारण है कि वे इतने आगे हैं अपना एक मात्रगीत धूनना बहुत महत्वपूर्ण है क्योंकि आप अपने काम में प्रवाह की स्थिती प्राप्त कर सकते हैं। प्रवाह अवस्था का अर्थ है अपने काम में इतना डूप जाना की और कुछ मायने ही न रहे। और वो प्रवाह अवस्था ही विशेशगियों, कलाकारों और प्रतिभाशाली व्यक्तित्वों की शक्ती है। उनकी एक और एक मात्रगीत को खुजने और उस पर काम करने के कारण। आपल के संस्थापक स्टीव जॉब्स को जापानी कलाकार और इंजीनियर पसंद थे। एक 1980 के दशक में जब स्टीव जॉब्स ने जापान में सोनी के कारखाने का दोरा किया, तो उन्होंने उनसे बहुत सी नहीं चीजें सीखी और उन्हें अपनी कमपनी में लगू भी किया। यहां तक की स्टीव जॉब्स को भी रोजाना वर्दी पहनने का विचार वहीं से आया था। दुनिया के सबसे रोक्री एनिमेशन स्टूडियो में से एक, जापान के स्टूडियो घिबली के संस्थापक और एनिमेटर हयाओ मियाजा की अपने काम में इतने मशगूल हो जाते हैं कि वे रविवार और राश्ट्री छुट्टियों के दिन स्टूडियो में काम करते हैं और 89 साल के होने के बावजूद वह अपने काम से कभी नहीं ठकते क्योंकि उन्हें अपना एक ही गाना मिल गया है और वह उस पर काम करते हैं जापानी शेव 09-94 साल के होने के बावजूद अभी भी दुनिया की सबसे अच्छी सुशी डिश बनाते हैं क्योंकि सुशी बनाना उनका एकलोता गाना है अपना एक मात्र गीव धून्व कर और उस पर काम करके आप एक अपूर्णी अस्तर प्राप्त कर सकते हैं तक्नीक भी आपकी जगा नहीं ले सकती इसका सबसे अच्छा उदारन मार्कोडे हैं जो रोल्स रोयस के एक मात्र कोच लाइंग पिंटर है जो दुनिया की सबसे महंगी कारों में से एक यानि रोल्स रोयस पर अपने हाथों से एक रेखा खीशते हैं जो एक बहुत ही दोलब कोशल है और नहीं कोई उसे बदलने में सक्षम है आपको अपना इकलोता गाना अचानक नहीं मिल जाएगा आपका अंतरमन यानि आपके अंदर की आवाज और जिग्यासा आपको अपना इकलोता गाना ढूनने में मदद करेगी उसके लिए आपको अलग-अलग चीजों को आजमाना होगा और सवाल पूछने होगे और खुट को तलाशना होगा और जब भी आपको अपना एकलता गाना मिलेगा आपको अपने आप पता चल जाएगा कि हाँ मैं यही ढूंद रहा था यह सब मैंने हेक्टर गार्सिया और फ्रांसिस मिराल्स की किताब विकिगाई से सीखा है इस किताब में ओकिनावा के लोगों के बारे में और भी तई आश्चवेजदक बातें लिखी गई हैं जो आपको पसंद आएगी अगर आप इस किताब को पढ़ना चाहते हैं तो इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और अगर आपके पास इतनी सारी शांदार किताबे पढ़ने का समय नहीं है तो इन किताबों के साराश वाले वीडियो देखते रहें धन्यवाद